हेलो दोस्तों, वेल्कम तो सीडाटी सलूशन यूटूब चैनल, दोस्तों अभी हाली पे AICT ने अपने ओफिशिल ट्यूटर एकाउंट पे एक नए इंटर्शिप का नोटिफिकेशन डाला हुआ है, और अगर आप अभी कॉलेज में पढ़ते हैं, सेकंड या फिर आप थर बिल्कुल फ्री पे ट्रेनिंग मिलने वाली हैं, और आप यहाँ पे रिसर्ज बेस प्रोजेक्ट पे काम करने वाले हैं, इसके अलावा दोस्तों सलिट होने पे आपको स्टाइफ़न तो यहाँ पे मिलेगा ही मिलेगा, लेटर आफ रिकमेंटेशन और इंटर्शिप का से रहते हैं, वीडियो में आगे बढ़ने के पहले दोस्तों एक काफी अच्छी आपॉचिनिटी के बारे में आपको इहाँ पे मैं पताना चाहूँगा, अगर आप इन फीचर सौफ्टर इंजियर बनने का सोच रहे हैं, किसी सौफ्टर कंप्री को क्रैक करने का सोच रहे है तो Unacademy आपके लिए एक ऐसा platform ले किया है, जहाँ पे आपको software development से related सारी जानकारी मिलने वाली है, कि किस तरीके से आप किसी startup company के ले apply कर सकते हैं, कैसे आपको वहाँ पे अपना resume करना है, किस तरीके से आपको resume बनाना है, कौन से top 20 questions आप से पूछे जा सकते हैं, उसका आपको कैसे answer देना है, आपके resume को यहाँ पे top experts के द्वारा review किया जाता है, आपको कौन सा project बनाना है, ताकि आपका resume है वो बड़े बड़े company में short list हो पाए, यह सारा का सारा जानकारी आपको यहाँ पे मिलने वाला है, साथ में दोस्तों यहाँ पे जो fan company crack कर चुके हैं, वो भी अपना experience आपके सा share करने वाले हैं, आपको guide करने वाले हैं कि किस तरीके से आप उन company को crack कर सकते हो, इसके अलावाद दोस्तों समय समय पे आपके यहाँ पे special event होते रहते हैं, जैसे कि इस बार आपके काफी special event होने वाला है, जिसमें आपके college project के बारे में आपको बत करना चाहते हैं, तो सबसेची बात यहाँ पे यह भी है, कि आपको इसके लिए काफी minimum cost पे करना है, साल पर के लिए आपको सिर्फ वसिफ 999 पे करना है, अगर आप वेरा code CIT यूज़ करेंगे, तो आपको extra यहाँ पे discount मिल जाएगा, जिसके बाद आपको सिर्फ वसिफ 899 पे करना होगा, साथ में दोस्तों यहाँ पे आपके लिए हर दिन कोई न कोई एक events होता ही रहता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, हर संडे आपके लिए अनुज भाईया एचा टॉक्स लेके आते हैं, आपको project किस तरीके से बनाना है, इसका guidance आपको हर संडे दि इसका पूरा का पूरा knowledge मिलता है, और इसके लिए आपको सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ 899 ही पे करना है, अगर आप इसके लिए इंट्रस्टेड हैं, सारे लिंक आपको description पे दिये गए हैं, तो इसे जो एक बाद चेक करिएगा, अब हम चलते हैं दोस्तों, official website पे और देख application form launch हुआ है, मतलब अगर आप इसमें select हो जाएंगे, तो next year आपको ये internship करने का मौका मिलेगा, अगर बात कर ली जाए, कि यहाँ पे अगर आप apply करना चाहते हैं, तो last date क्या है, तो last date आप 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 देख सकते हैं, 22 September है, इसके पहले आपको application form को feel कर दिना है, और इस research internship के different days के लोग जैसे की Australia, Brazil, India वाले भी apply कर सकते हैं, select हो जाने पे दोस्तों आपको यहाँ पे 12 week research internship करने का मौका मिलता है, जिसमें Canadian City के जो faculties हैं, आपको चीज़ों को guide करते हैं, research भी इस project पे काम करवाते हैं, इसके अलावा आपको यहाँ पे और भी कई सारी facilities मिलती है, अब अगर बात करें कि कैसे आप इसमें apply करेंगे, तो students application वाले section पे आपको आना है, जहाँ पे आपको इसका complete knowledge देखनी क्लिए में जाएगा, तो जैसा मैंने आपको बताया है, दूस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, 12 week internship program है, जिसमें आप faculties के साथ मिलके काम करने वाले हो, अपने hands-on practice को बढ़ाने वाले हो, projects पे काम करने वाले हो, और अगर बात करते हैं, eligibility criteria के बारे में, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आप इसमें apply करना चाहते हैं, तो आपकी age 18 plus होनी चाहिए, अगर आप अभी किसी भी college में पढ़ रहे हो, आप अभी graduation कर रहे हो, या पिर आप master's program कर रहे हो, तो आप इसमें apply कर सकते हो, और इसमें कौन console अग apply कर सकते हैं, या पे देख सकते हैं, इन्होंने list भी जारी की है, जो मैं आगी की वीडियो है, आपको बताता हूँ, अब अगर बात कर ली जाए, कि अगर आप इसमें apply करेंगे, तो और क्या-क criteria यहां पर मांगा है, गया है, तो आप इहां पर देख सकते हैं, अगर आप apply करना चाहते हैं, तो आपको English या फिर French language का अच्छा knowledge होना चाहिए, या तकि यह जो internship है, 12 weeks continue चलने वाली है, और यह होने वाली है, मई 1 से October 31 के बीच में, और अगर आप इसमें apply करने का सोच रह आने पर दोस्तों आपको यहां पर इंडिया के लिए eligibility criteria देखने के मिल जाएगा, जैसा कि आप यहां पर देख रहे हैं कि अगर आप AICT-based किसी college से पढ़ाई कर रहे हैं, अगर आपके college का affiliation AICT से है, तो आप यहां पर eligible हैं, या फिर दोस्तों अगर आप SICI, मतलब सास् into Canadian college की category में आते हैं, तो आप यहां पर eligible हैं, अगर आप AICT-based college से पढ़ाई कर रहे हैं, तो आपका जो percentage का criteria है, यह 80% या above होना चाहिए, SICI के लिए 70% या above होना चाहिए, अगर आप इन criteria को fulfill करते हैं, और आपकी English अच्छी है या फिर French अच्छी है, तो आप इसके लिए जिब हैं, बिल्कुल apply कर सकते हैं, अगर आप apply करना चाहते हैं, तो registration दोस्तों इसके start हो चुके हैं, आपको यहां पर apply here का एक button मिल रहा है, जिस पर आपको click करना है, click करने के बाद आपके सामने एक form आता है, जिसे आपको feel कर देना है, इसके बाद जो भी आगे का notification है, व